हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नरेंद्र और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं YouTube channel account sure solution में। तो दोस्तों, आज के टॉपिक में जॉब वर्क के बारे में मैं आपके लिए बताऊंगा। थोड़ा सा कॉन्सेप्ट मैं आपके लिए समझा देता हूं। एक क्लाइंट था, कहाँ के थे वो? बीकानेर के। उनके है पापड़ का काम। तो क्या होता है दोस्तों, जैसे जो भी आपके आस पड़ोसी जो भी काम करने वाले पर्सन है, उनके लिए आप क्या देते हो? आटा देते हैं। आटा देने के बाद वो जो पापड़ बना के लेके आते हैं उसका जो वेट रहता है, अगर 20 किलो अगर आपने आटा दिया है तो उसका जो वेट आएगा साढ़े पंद्रह किलो। अगर वो 40 किलो देते हैं तो उसका जो वेट आएगा 31 किलो। तो एक एवरेज है, उनको पता है कि अगर मैं 20 किलो का आटे का कट्टा देता हूं तो मुझे 15 किलो या साढ़े पंद्रह किलो मुझे उनसे पापड़ लेना है। इसका जो मैनेजमेंट है Busy Accounting Software के अंदर आपको कैसे करना है। तो दोस्तों, इसके अंदर जो लोगों को प्रॉब्लम्स आती है वो क्या आती है, अगर जैसे आपने 20 किलो आटा दिया, 20 किलो जो आटा दिया है, हो सकता है अगर वो 10 दिन बाद में पापड़ बनाने के बाद 10 दिन बाद वो लेके अगर आते हैं तो इसका वेट और भी कम हो जाएगा। तो आपको पता है कि मुझे इस पार्टी से जो भी A B C D party के लिए मैंने जो भी आटा दिया है और वो पापड़ बना के मुझे नेक्स्ट दिन देगा, उसका जो वेट है साढ़े पंद्रह किलो, तो साढ़े पंद्रह किलो के हिसाब से आपको उससे माल लेना है। अगर उसका जो भी माल शॉर्ट हुआ है उसका पैसा आपको उनसे लेना है। यानी एक एवरेज मान लेते हैं अपन तीन सौ रुपये किलो या दो सौ रुपये किलो के हिसाब से वो आपके लिए डिफरेंस देंगे। अगर उनका कहना ये भी था कि अगर वो जो पापड़ देंगे अगर ज़्यादा वेट उसका होता है तो मुझे उसका डिफरेंस उनके लिए देना है। तो ये जो कॉन्सेप्ट है आप Busy Accounting Software के अंदर कैसे कर सकते हैं। तो एक मैंने प्रोजेक्ट बनाया था, लेकिन जो पार्टी है पार्टी का वापस दोबारा से कॉल नहीं आया, लेकिन जो भी मैंने उनका प्रोजेक्ट समझा था उसके हिसाब से एक छोटा सा प्रोजेक्ट तैयार किया है। अब ये जो मैंने आपके लिए बताया है, ज़रूरी ये नहीं कि आप आटे का ही या पापड़ का ही मैटर हो, आपका किसी भी टाइप का बिजनेस हो सकता है। आप क्या आइटम दे रहे हो और आपका वहाँ से क्या आइटम बन के आने वाला है, ये सारी इन्फॉर्मेशन आप Busy Accounting Software के अंदर कर सकते हैं और प्रॉपर मेंटेन कर सकते हैं कि आप अगर 20 किलो आटा देते हैं, अगर उसने 18 किलो आपके लिए दिया है तो आपको कितना रुपए उसके लिए एक्स्ट्रा देना है, यानी उसने ज़्यादा पापड़ आपके लिए बना के दिया है। तो दोस्तों ले चलता हूँ मैं Busy Accounting Software के अंदर और इसका कॉन्सेप्ट समझते हैं कैसे इसका मैनेजमेंट करना है। पहले तो आपको क्या करना है, अपना Busy Software ओपन कर लेना है। यहाँ पे मैंने फीचर्स अनेबल कर रखा है। अनेबल के साथ साथ अब मैं एक बार आपको एक ट्रांजेक्शन करके दिखाता हूँ। पहले एक सिस्टम भी बता देता हूँ कि मैंने क्या क्या ऑप्शंस अनेबल कर रखा है। एडमिनिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है, कॉन्फ़िगरेशंस पे क्लिक करना है, फीचर्स ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, इन्वेंट्री पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे जॉब वर्क वाला जो ऑप्शन है मैंने वाई कर रखा है। जॉब वर्क वाला जो ऑप्शन है मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर रखा है और यहाँ से मैंने इसको सेव किया। सेव करने के बाद अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मुझे क्या करना है कि ट्रांजैक्शन पे मैंने क्लिक किया और यहाँ पर यहाँ पर एक ऑप्शन है मटेरियल इशू, यहाँ पे मैंने एंटर किया। एंटर करने के बाद मैं जैसे किसी भी पार्टी या कोई भी नरेंद्र, यहाँ पे एग्जांपल ले लेता हूँ, हो सकता है आपका पड़ोसी हो, आपका जो भी कोई लड़का हो सकता है, लड़की हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पर मैंने क्या लिखा, एक नरेंद्र के नाम से अकाउंट बना दिया। नरेंद्र को किस में रखा, सन्ड्री डेटर्स में, ठीक है। यहाँ से मैंने सेव कर दिया। सेव करने के बाद मैं क्या करता हूँ, इसको दूंगा आटा। कितना देता हूँ, 20 किलो मैंने आटा दिया, ठीक है। 20 किलो मैं इसके लिए आटा दूंगा और आटे का जो हिसाब किताब है वो आपको मैंने क्या कर रखा है, जैसे अगर मैं आटा जो प्रोडक्ट है इसको मॉडिफाई मोड में ओपन करता हूँ तो मैंने क्या कर रखा है, 20 किलो का आटा बराबर एक टंकी। तो यहाँ पर मैंने इसकी इस तरीके से कॉन्फ़िगरेशंस कर रखी है। ओके किया। ओके करने के बाद तो दोस्तों यहाँ पर मैंने 20 किलो आटा लिखा, एंटर किया। एंटर करने के बाद अब अगर मैं इसको सेव करता हूँ, सेव करने के बाद तो दोस्तों मेरे सामने एक विंडो ओपन हुई है और इसमें मुझे ये लिखना है कि ये जो 20 किलो जो आटा दिया है इससे क्या प्रोडक्ट जनरेट होके आएगा और इसकी क्वांटिटी क्या रहेगी। तो मैंने यहाँ पे एंटर किया, पापड़ लिखा और मैंने बोला जी मेरे पास इसका यानी जो 20 किलो जो आटा दिया है उसका 15.50 केजी पापड़ बनना चाहिए। यहाँ से मैंने 15.50 लिखा और यहाँ से सेव कर दिया। सेव करने के बाद यहाँ से भी मैंने सेव कर दिया, ठीक है। 2 तारीख को मैंने इसको माल इशू किया था, यानी आटा इशू किया था। इसके बाद मैं ये जो बंदा आया है 3 तारीख को मेरे पास वापस आया। इसने क्या बोला कि भैया मैं जो आपने जो टंकी दी थी, यानी 3 4 यहाँ पे कुछ भी नंबर लिख देता हूँ मैं। यहाँ पे आपको रिसीव करना है, रिसीव आफ्टर जॉब वर्क। यहाँ पे एंटर किया। एंटर करने के बाद कौन लेके आया है, नरेंद्र लेके आया है। यहाँ पे क्या लेके आया है, अब यहाँ पे मुझे लिखना है पापड़। पापड़ कितना लेके आया है, जैसे मान लो ये पंद्रह किलो और ये 500 ग्राम की जगह 800 ग्राम लेके आया, ठीक है, यानी ये 300 ग्राम ज़्यादा लेके आया है। यहाँ पे एंटर किया। एंटर करने के बाद जो आपने जो माल दिया था, क्या दिया था, आटा दिया था 20 किलो, आपके सामने ऑटोमेटिक आ गया। यहाँ पे आपने इसको सेव किया और सेव करने के बाद यहाँ से भी आपने सेव कर दिया, ठीक है। अब आपने कितना दिया था, आपने 20 किलो आटा दिया। उसके बाद उसके जो प्रोडक्ट जनरेट होना चाहिए 15 किलो 500 ग्राम, लेकिन उसने क्या किया, 15 किलो 800 ग्राम यानी 300 ग्राम माल आपके लिए ज़्यादा दिया। अब मैं एक वाउचर और भी जनरेट करता हूँ। अब वो क्या करा उसने, एक दिन लेके गया, दूसरे दिन लौटा दिया। फिर 3 तारीख को, यानी फिर 4 तारीख को वो लेके गया, चार चार को क्या लेके गया, नरेंद्र लेके गया। क्या लेके गया है, आटा। यहाँ पे मैंने किया इसको 40, यहाँ पे मैंने लिखा 40 किलो, 40 किलो यानी दो कट्टे ये लेके गया है। यहाँ पर जैसे मैं इसको सेव करूँगा, सेव करने के बाद मैंने बताया कि जो पापड़ बनेगा कितना बनेगा, 31 केजी। यहाँ पे मैंने एंटर किया। एंटर करने के बाद यहाँ से मैंने सेव किया, यहाँ से सेव कर दिया। यहाँ पे 5 तारीख को ये वापस आया, मुझे इससे रिसीव करना है। 5 तारीख डेट मैंने एंटर करी, 5/4। यहाँ पे कोई भी वाउचर नंबर मैं लिखता हूँ, रिसीव आफ्टर जॉब वर्क। यहाँ पे एंटर किया। एंटर करने के बाद नरेंद्र का नाम लिखा। यहाँ पे मेरे पास क्या आया, ये पापड़ लेके आया। कितना लेके आया, अब जैसे मेरे पास 31 किलो माल आना चाहिए, लेकिन ये गलती से ज़्यादा माल लेके आया। अब 31 की जगह ये अगर ये 35 किलो माल मुझे लेके आया है, यहाँ पर 40 किलो आटा दिया था, एंटर किया। एंटर करने के बाद यहाँ से सेव किया, ठीक है। आपके पास 31 किलो पापड़ देना चाहिए, लेकिन इसने क्या किया, 35 किलो आपके लिए पापड़ दे दिया। हो सकता है ये ज़्यादा भी दे सकता है और कम भी दे सकता है। ज़्यादा अगर दिया है तो जो भी पापड़ की रेट है उसके हिसाब से आपको डिफरेंस का अमाउंट इनको देना है। अगर ये कम दे रहे हैं तो ये पैसे कटवाएंगे आपसे, ठीक है। हो सकता है इनका मन किया हो कि आज पापड़ ही बना लेते हैं, हो सकता है इनके कोई परिवार रिश्तेदार के अगर कोई आ जाते हैं तो उनके लिए भी दे सकते, या फिर उनके लिए भी रख सकते हैं अलग से कि भाई हाँ आधा किलो एक किलो इनके लिए दे देते हैं ताकि ये घर पे बना के खाएंगे। तो कुछ भी हो सकता है, कम भी पड़ सकता है, ज़्यादा भी पड़ सकता है। तो यहाँ पर इन्होंने 4 किलो पापड़ एक्स्ट्रा दिया है और यहाँ से मैंने इसको बिल को सेव किया।
सेव करने के बाद अब देखनी है इसकी हिस्ट्री, क्या Narendra Kumar से जो एक्स्ट्रा माल दिया है या लिया है, यानी इससे क्या डिफरेंस लेना है। अब मैंने क्या किया, Narendra Kumar का लेजर देखना है कि Narendra Kumar जो पापड़ बना रहा है कि ज़्यादा बना रहा है। तो ये जो मैंने कॉन्सेप्ट आपके लिए बता रहा हूँ, ये बिल्कुल प्रैक्टिकल करके मैं Busy Accounting Software के अंदर आपके लिए बता रहा हूँ। मैंने दोनों चीज़ें कर दी, एक बार दिया फिर वापस मुझसे पापड़ ले लिए, फिर एक बार आटा दिया फिर उससे मैंने पापड़ ले लिए। अब इसकी हिस्ट्री मैं आपके लिए बताता हूँ कि Busy Software इस केस में कैसे वर्क करता है। दोनों चीज़ें आपने समझ ली। इसके बाद आपको डिस्प्ले पे क्लिक करना है, जॉब वर्क रिपोर्ट्स पे आपको क्लिक करना है, आउटसाइड जॉब वर्क पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन है finished goods to be receive, यहाँ पे एंटर किया। एंटर करने के बाद क्या आइटम देखना चाहते हैं आप, क्या आइटम देखना चाहते हैं, पापड़। एंटर किया। एंटर करने के बाद वन आइटम लिखा मैंने पापड़। यहाँ पे जैसे मैं एंटर करूँगा, एंटर करूँगा तो मेरे सामने जो नरेंद्र, यानी नरेंद्र का जो अकाउंट मैंने बनाया था, उससे मुझे, उसने मुझे चार किलो तीन सौ ग्राम माल एक्स्ट्रा दे दिया। अब जब भी आप हिसाब करोगे, यानी सपोज करो आज एक महीने में आप हिसाब करते हो, दस दिन में हिसाब करते हो, पंद्रह दिन के अंदर हिसाब करते हो, तो आपको क्या करना है कि ये जो तीन किलो और चार सौ ग्राम पापड़ उसने ज़्यादा आपके लिए दिया था, कब कैसे दिया था, देखो आपने दो तारीख को उसके लिए जो भी माल दिया था उसको उसको देना चाहिए पंद्रह किलो, लेकिन उसने कितना दिया है, पंद्रह किलो आठ सौ ग्राम। और चार तारीख को जो आपने माल दिया था उसमें देना चाहिए उसको इकतीस किलो पापड़, लेकिन उसने ज़्यादा दे दिया। तो इस वजह से आपके पास उसने पापड़ ज़्यादा आइटम बना के दे दिया चार किलो तीन सौ ग्राम। तो इसका जो भी डिफरेंस होता है, सपोज करो आप सौ रुपये के हिसाब से, तो इसका चार पॉइंट तीस करोगे तो चार सौ तीस रुपये एक्स्ट्रा आपको देना है, बोनस के रूप में समझ सकते हो आप, या फिर एक्स्ट्रा अर्निंग आप बोल सकते हैं। तो दोस्तों ये कॉन्सेप्ट आपने समझ लिया। दूसरा जो ऑप्शन है फिनिश्ड गुड्स जॉब लेजर, यहाँ पे एंटर किया। एंटर करने के बाद मैंने नरेंद्र का नाम लिखा। नरेंद्र का नाम लिखने के बाद जैसे मैं एंटर करूँगा, एंटर करने के बाद मैंने पूरी डेट रेंज डाली। एंटर करूँगा तो यहाँ पर भी मुझे क्या दिखाई दे रहा है, चार पॉइंट तीस, यानी ये जो नरेंद्र है इसमें जो पापड़ दिया है एक्स्ट्रा दे दिया है चार किलो तीन सौ ग्राम।
इसके हिसाब से आपको मेंटेन करना है ताकि आपको पता चल गया कि मैंने कितना माल दिया था, कितना देना चाहिए, कितना दिया है और इसको मुझे पैसा देना है या फिर इसका डिफरेंस मुझे लेना है। यहाँ पर जो भी कंपनी है, कंपनी का नाम क्या है, एन के लोधा पापड़ बीकानेर, इनका नाम यही था कंपनी का, इस वजह से मैंने यही नाम लिख दिया, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी नरेंद्र वर्कर है इनके लिए ये चार किलो तीन सौ ग्राम का एक्स्ट्रा पैसा देंगे। हो सकता है ये कम भी दे सकते हैं। अभी मैं एक और भी इनवॉइस जनरेट करता हूँ, आपको समझ में आ गया होगा, वीडियो ज़्यादा बड़ा हो जाएगा तो लोग देखना पसंद नहीं करते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर इसी तरह के आप हेल्पफुल वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आप लोग Busy Accounting Software में किसी भी तरह का Custmization का काम कराना चाहते हैं तो आप लोग मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। चाहे आपकी कोई सी भी प्रॉब्लम्स रहे, आप क्या करते हैं, जैसे कोई ऑनलाइन सॉफ्टवेयर देखते हैं या कोई दूसरा कोई सॉफ्टवेयर देखते हैं, लोकल जो आपका मार्केट में लोकल सॉफ्टवेयर बना हुआ है उसको देखते हैं, उसके फीचर्स देखते हैं, तो आपको ऐसा लगता है कि काश ये भी Busy Accounting Software के अंदर फीचर्स होता तो हम भी इसका यूज कर पाते। अगर Busy Accounting Software ने किसी भी फीचर्स को जो आप चाहते हैं जो नहीं दे रखा है तो पर्सनली आप Custmization करा सकते हैं। आपका चार्ज लगेगा, लेकिन आपकी जो भी समस्या है उसका सॉल्यूशन आप इजी तरीके से करवा सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप लोग भी चाहते हैं इनवॉइस डिजाइनिंग करवाना या व्हाट्सएप पे मैसेज भेजना चाहते हैं या फिर किसी भी तरह का Custmization का काम कराना चाहते हैं तो आप लोग मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। और ये जो कॉन्सेप्ट मैंने जो समझा था, जो मैंने समझा था, पार्टी करना चाहती है इस तरीके से वो चाहती थी और इसी तरीके से मैंने इसका वीडियो बनाया ताकि लोगों को पता चले कि Busy Accounting Software में इस तरह का भी आप लोग काम कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल आटा और पापड़ का लिया। आपके केस में कुछ भी हो सकता है। देखो मार्केट में या फिर पूरा जो बिजनेस करने वाले जितने भी टाइप के पर्सन है सबका डिफरेंस डिफरेंस बिजनेस हो सकता है। लेकिन जो सिचुएशन मैंने आपके लिए बताई है कि क्या माल दिया है और क्या माल आने वाला है, क्या उतनी मात्रा आने वाली है या नहीं है, तो इससे क्या है आप एक क्लियरिटी से आप अपने बिजनेस को मेंटेन कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। Thank you.